ये वीडियो हम prohibited category and restricted category of goods इस टॉपिक पे बनाने जा रहे हैं। तो दोनों कैटेगरी जो है कि director general of foreign trade ये अपने एग्जिम पॉलिसी जो डिक्लेयर करते हैं उसमें इस तरह के कैटेगराइजेशन रहते हैं। तो चार तरह के कैटेगराइजेशन मैं आपको बताया, कुछ वीडियोस में मैंने इसका मेंशन किया। तो पहला कैटेगराइजेशन ओपन जनरल लाइसेंस का रहता है, जिसके लिए फ्रीली इंपोर्टेबल कैटेगरी रहती है गुड्स की। सेकंड कैटेगरी रहती है ये कैनलाइज प्रोडक्ट्स की, जो कैनलाइज एजेंसी के थ्रू हम इंपोर्ट या एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तीसरी कैटेगरी जो है ये है Restricted कैटेगरी की। Restricted कैटेगरी जो है गुड्स की, ये गवर्नमेंट ने इसको टेम्परेरीली रेस्ट्रिक्ट किया है, लेकिन कुछ कंडीशंस अगर फुलफिल करते हैं तो आप उसको इंपोर्ट या एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो Restricted कैटेगरी में भी दो तरह के आपको ये है कि कुछ लिमिटेड नंबर्स का आप इंपोर्ट या एक्सपोर्ट कर सकते हैं, या फिर आप कुछ कंडीशन से सर्टन क्वांटिटी भी, उससे ज्यादा क्वांटिटी भी आप इंपोर्ट या एक्सपोर्ट कर सकते हो। तो ये है Restricted कैटेगरी। तो कंडीशंस उसमें लगे रहती है, कंडीशन अगर फुलफिल करते हैं तो आप उस तरह का इंपोर्ट या एक्सपोर्ट कर सकते हैं। बाद में लास्ट कैटेगरी आती है Prohibited. प्रोहिबिशंस मतलब क्या है कि such goods which cannot be imported or exported at any cost. तो ये कौन से गुड्स है? प्रोहिबिशन में ऐसे गुड्स आते हैं कि जो बैन प्रोडक्ट्स है, मतलब क्या है कि वेपन्स, जैसे कि वेपन्स है, एम्यूनिशन है, या फिर नारकोटिक्स कंट्रोल्स के अंडर आने वाले ड्रग्स है, या फिर अदर जो है कि जो इलीगली स्मगलिंग होने वाले जो गुड्स है। तो इस तरह के जो जिसको बैन किया गया है इंडिया में, और कंट्री को भी किस किस बैन किया जा, जाता है, तो उस कंट्री से भी हम कुछ प्रोडक्ट्स मंग, मंगा नहीं सकते। लेकिन नॉर्मल प्रोडक्ट की हम बात करेंगे तो कुछ इस तरह के Restricted Prohibited प्रोडक्ट्स होते हैं कि जो ड्रग्स होते हैं जो हम इंपोर्ट नहीं कर सकते और कुछ हम एक्सपोर्ट नहीं कर सकते। तो इस तरह से दोस्तों कैटेगराइजेशन का जो डिफरेंस है मैं आपको एक्सप्लेन किया। इसमें हम चलो देखते हैं कि Restricted कैटेगरी जो है कि क्यों रेस्ट्रिक्ट करते हैं। तो पहला रीजन है कि इस तरह की कैटेगरी कि जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री को खत्म कर रही है, ऐसी कैटेगरी में हम कुछ टाइम के लिए उसको रेस्ट्रिक्ट भी कर देते हैं या फिर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाते हैं। तो ये टेम्परेरी रेस्ट्रिक्शंस जो है कि इस तरह का हम उसको लागू करते हैं। या फिर ऐसे प्रोडक्ट्स की जो देश की इकोनॉमी जो है उसको थ्रेट है देश और देश की इकोनॉमी को ये वीकेन कर रहे हैं, ऐसे जो प्रोडक्ट्स है उसको भी हम रेस्ट्रिक्ट कर देते हैं। उसके अलावा कुछ निगेटिव इनके इम्पैक्ट अगर देश की प्रगति पे हो रहा है, देश की सोसाइटी पे हो रहा है, कम्युनिटी पे हो रहा है, तो देश के किसी भी तरह का इस तरह का वो प्रोडक्ट से उसका एनवायरनमेंट कहाँ पे भी उसका इस तरह का इफेक्ट, निगेटिव इफेक्ट हो रहा है, तो वो प्रोडक्ट हम रेस्ट्रिक्ट कर देते हैं सर्टन पीरियड के लिए कंडीशंस लगा के। कुछ प्रोडक्ट जो है कि वो डंपिंग के लिए अगर लाते हैं लोग तो उसको भी हम रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं। तो रेस्ट्रिक्टेड और कुछ प्रोडक्ट जो है कि उसके लिए कंडीशंस फुलफिल करनी पड़ती है, ताकि वो कंडीशंस अगर फुलफिल करते हैं तो एनओसी लेना पड़ता है सर्टन ऑर्गेनाइजेशन, सर्टन मिनिस्टर से, मिनिस्ट्री से या फिर ऑर्गेनाइजेशन से या कैनलाइज एजेंसी से, तो फिर आपको उसका इंपोर्ट एक्सपोर्ट करने के लिए रेस्ट्रिक्शन जो है वो हट जाता है। अपार्ट फ्रॉम that restrictions के लिए कुछ एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन भी हो सकते हैं। कंडीशंस डिपेंड करती है कि किस तरह से कंडीशन है, इंपोर्ट की कंडीशन, एक्सपोर्ट की कंडीशन। तो ये बेसिकली Prohibited प्रोडक्ट्स के बारे में, Restricted प्रोडक्ट्स के बारे में इस तरह का आपको डिफरेंस मालूम पड़ता है कि Prohibited और Restricted में ये फर्क होता है कि Prohibited कभी भी आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट नहीं कर सकते। तो बेसिकली Restricted प्रोडक्ट्स का अगर हम बात करेंगे तो उसमें दो तरह की, जैसे कि स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट जो है वही उसको रेस्ट्रिक्ट किया जाता है या क्वांटिटी वाइज उसको रेस्ट्रिक्ट किया जाता है। तो दो तरह के रेस्ट्रिक्शंस, एक क्वांटिटी वाइज उसको रेस्ट्रिक्ट किया गया है, एक ऑब्जेक्ट मतलब वो प्रोडक्ट को एक रेस्ट्रिक्ट किया गया। तो ये दो तरह के रेस्ट्रिक्शंस गवर्नमेंट ला सकते हैं। तो एनवायरनमेंट को बचाने के लिए, इकोनॉमी को बचाने के लिए और इसके लिए कुछ आ, बाकी जो है कि डोमेस्टिक इंडस्ट्री को भी बचाने के लिए इस तरह के डिसीजंस लेने पड़ते हैं। उसके अलावा जो प्रोविजन से प्रोहिबिशंस जो है ये अनेक हमारे यहाँ जो एक्ट है उसके मुताबिक भी हमें इस तरह के प्रोहिबिशंस एंड रेस्ट्रिक्शंस लगाने पड़ते हैं। जैसे कि the prevention of food adulteration act 1954, उसके अंदर क्वालिटी अगर फुलफिल नहीं होती तो वहाँ पे भी हमें प्रोहिबिशंस रेस्ट्रिक्शंस लगाने पड़ते हैं। फसाई के अंदर हमें रेस्ट्रिक्शंस लगाने पड़ते हैं। Then labelling of goods imported into India अगर प्रॉपरली नहीं है तो उस टाइप के गुड्स को भी हमें रेस्ट्रिक्शंस लगाने पड़ेंगे। स्टैंडर्ड वेट्स मेजर के अंडर भी हमें प्रोहिबिशंस एंड रेस्ट्रिक्शंस हमें अप्लाई करने पड़ेंगे। ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट के अंडर हमें रेस्ट्रिक्शंस लगाने पड़ेंगे। लाइव स्टॉक ये भी बैन कमोडिटी है तो इसके अंदर भी रेस्ट्रिक्शंस एंड प्रोहिबिशंस हमें लगाने पड़ते हैं। Hazardous waste management handling amendment rules, इसके अंदर भी जो भी हैजर्डस मटेरियल्स है, जो स्टील स्क्रैप्स है, आयरन आयरन स्क्रैप्स है, उसके लिए भी रेस्ट्रिक्शंस हमें लगाने पड़ते हैं। और इस तरह के जो रेस्ट्रिक्शंस है तो प्रोहिबिशन है तो कभी मिलेगा नहीं आपको, रिस्ट्रिक्शन है तो आपको डीजीएफटी के ऑनलाइन मॉनिटरिंग या फ़िज़िकल वे से अप्लाई करके आपको जो भी अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबल है उसके लिए कि एनओसी देने के लिए, एनओसी मिलने के बाद आप उसको आप एक्सपोर्ट या इंपोर्ट कर सकते हैं। तो इन सिंपल वे की prohibited goods and restricted goods में हम देखेंगे तो prohibited goods narcotic drugs, psychotropic substance जो है वो एक्चुअली प्रोहिबिशन कैटेगरी में आते हैं। पोर्नोग्राफिक एंड ऑब्सीन मटेरियल ये प्रोहिबिशन कैटेगरी में आते हैं। Then pirated goods, counterfeit जो भी uh, उसकी आईपीआर इन्फ्रिंज करती है, लीगली जो एनफोर्सेबल आईपीआर जो है वो इन्फ्रिंज करती है, इससे जो प्रोडक्ट्स है वो उस, वो बैन है। एंटिक्स बैन है। Then अलग अलग तरह के जो एम्यूनिशंस जो है ये बैन से, कॉइन्स बैन बैन है इस तरह के लाना। मैप्स एंड लिटरेचर जो है कि हमारे जो बाउंड्रीज शो करती है उस उसको लेके जाना या ये करना जो बैन है। केमिकल्स, अलग अलग केमिकल्स है वो बैन है। वेपन्स बैन है, केमिकल वेपन्स बैन है, बायोलॉजिकल वेपन्स बैन है बैन है। तो ह्यूमन स्केलेटन इस तरह के वाइल्ड लाइफ प्रोडक्ट्स जो है, लाइव एनिमल्स वगैरह ये सारे बैन से, लाइव बर्ड्स बैन है, एनिमल्स बैन है, इस तरह के जो है कि prohibited प्रोडक्ट्स से ये प्रोडक्ट्स है, इसको कभी भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट नहीं किया जा सकता। दूसरे Restricted कैटेगरी में अगर आप देखेंगे तो फायर आर्म्स है, एम्यूनिशन से उसको थोड़ा रेस्ट्रिक्शंस कैटेगरी में रखा गया है ताकि अगर रिक्वायर्ड है गवर्नमेंट के लिए तो उसका रेस्ट्रिक्शन खोला जाएगा। लाइव बर्ड्स जो है कि ये prohibited कुछ कैटेगरी में prohibited है। प्लांट्स एंड प्रोड्यूस जो है ये Restricted कैटेगरी में है। कुछ ऐसे स्पेसीज है कि जो हमारे हेल्थ के लिए एंडेंजर है, ऐसे जो भी बायोलॉजिकल स्पेसीज है या फिर प्लांट एंड एनिमल्स है, ये हमारे इसके लिए prohibited है, Restricted है सॉरी। और सच इस तरह के जो गेम्स एंड गैम्बलिंग में रिलेटेड जो प्रोडक्ट्स है ये इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करने के लिए Restricted है। गोल्ड सिल्वर जो है कि अगर इस तरह के ऑर्नामेंट्स है वो इंपोर्ट जो है कि ये सर्टन अमाउंट्स के भी आगे करना भी Restricted है, क्योंकि उसका एंड यूज अगर आप जब तक आपको पता नहीं है तब तक आप उस पर भी रेस्ट्रिक्शन कैटेगरी के अंदर आते हैं। करेंसी, डायरेक्ट करेंसी आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं कर सकते हैं। टेलीफोन के कुछ वायरलेस इक्विपमेंट्स वगैरह जो भी ऐसे है कि जो टेररिस्ट एक्टिविटी के लिए ऐसे यूज हो जाएँगे, तो टेररिस्ट एक्टिविटी के लिए यूज होने वाले अलग अलग काइंड ऑफ प्रोडक्ट जो है जिसमें बॉम्ब्स बनाने के कुछ इनपुट्स आएँगे, मटेरियल्स आएँगे, ये अलाउड नहीं है। तो Restricted category and prohibited category दोनों में इस तरह का फर्क है दोस्तों कि for simplicity I have just given you examples of the categories. Otherwise prohibited मतलब कोई भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं कर सकता, Restricted मतलब कर सकता है गवर्नमेंट की जो कंडीशन है फुलफिल करके। दोस्तों ये वीडियो से आपको इतना तो आपको आइडिया आ गया होगा कि किस तरह के प्रोडक्ट्स में आपको डील करना चाहिए, किस तरह के प्रोडक्ट्स में नहीं डील करना चाहिए। Prohibited कैटेगरी में डील नहीं करना चाहिए, Restricted कैटेगरी में थोड़ा तो डील कर सकते हैं। यही हम हमें हम आपको समझाना चाहते थे दोस्तों। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को जाके सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन भी प्रेस प्रेस कीजिए और उसका ऑल ऑप्शन चूज किए ताकि इसके बाद आने वाले जो जो वीडियोज है उसके नोटिफिकेशंस आपको ऑटोमेटिकली प्राप्त हो सकेंगे।